अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद Dawood Kakar. आज हमारा topic American Board for Certification of Teacher Excellence के course PTK का Whole Group Strategies Part 1 है।
पूरे ग्रुप या तमाम क्लास के लिए हिकमत अमलियाँ के टॉपिक से पहले American Board for Certification of Teacher Excellence के course से मुतलिक जो ट्यूटोरियल्स पब्लिश्ड हो चुके हैं उनके links YouTube पे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। Whole Group Strategies Part 1 के objectives. This lesson will focus on whole group instruction and will detail the use of the following strategies. ये ग्रुप, ये लेसन तमाम क्लास के लिए तदरीस की जो हिकमत अमलिया है और उसमें बिलखसूस दर्ज ज़ैल स्ट्रेटजीज पे फोकस होगा। Warm up, lectures, demonstrations, worksheet, gallery walk, technology, web quest, graphic organizers, concept attainment, concept mapping, KWL, questioning, wait time, instructional responses, recitation. Whole groups uh, instruction, तमाम ग्रुप के लिए यानी पूरी क्लास के लिए तदरीस। The following teaching techniques are designed for use with the entire class. अभी जो हिकमत अमलिया आ रही है वो तमाम क्लास के लिए डिजाइन की गई है। All of the techniques may be amended to personalize a lesson for a particular classroom. किसी भी खास क्लासरूम के लिए इनमें से तमाम टेक्निक्स में तरमीम की जा सकती है और इनको अपने मकसद के मुताबिक बनाया जा सकता है। Teacher should not commit themselves to only one or two instructional delivery methods to such an extent that they can't adjust to meet the needs of their students. Teachers को एक या दो टीचिंग स्ट्रेटजी के साथ अपने आप को uh, नहीं जोड़ना चाहिए, बल्कि उन, उनको वैरायटी ऑफ स्ट्रेटजीज यूज करने चाहिए और स्टूडेंट्स की नीड को, उनकी इंटरेस्ट को के मुताबिक उनको एडजस्ट करना चाहिए। तो होल ग्रुप स्ट्रेटजीज तमाम क्लास के लिए हिकमत अमलियां पार्ट वन में नंबर वन दिया गया है वार्म अप। वार्म अप या तारुफी सरगर्मियों में तलबा से पिछले असबाक की महारत या तसव्वुर की याद दहानी कराई जाती है। इससे तलबा की तवज्जो मरकूज होती है, वो नए पढ़ाने वाले सबक की तरफ रागिब होते हैं और दिलचस्पी लेते हैं। नंबर टू लेक्चर। खासतौर पर बड़ी क्लासेस में मालूमात देने के लिए लेक्चर एक मौसर तरीका है। दीगर तदरीसी तकनीकों को साथ मिलाने से इसकी कदर में इजाफा होता है। लेक्चर मुख्तसर, कलरफुल, ज़ाती और दिलचस्प होना चाहिए।
नंबर थ्री, डेमोन्स्ट्रेशन। इसमें टीचर तदरीस को अमली तौर पर दिखाता या दिखाती है, जो आम तरीक़ाकार से मुख्तलिफ होता है। इससे क्लासरूम में जोश और तजस्सुस की सतह बढ़ जाती है। नंबर फोर, वर्कशीट्स। वर्कशीट्स तलबा की शमूलियत के लिए मददगार रिसोर्सेज हैं। दो बड़ी अकसाम की वर्कशीट्स होती हैं। पहली नॉलेज लेवल की होती है और दूसरी आला दर्जे की सोच को परवान चढ़ाती है। नंबर फाइव, गैलरी वॉक और लर्नर्स वॉक। गैलरी वॉक तलबा को कमरे में घूमने की इजाजत देता है ताकि वो मुनज़्ज़म तरीके से मुशाहिदा कर सके और तदरीसी अशिया के बारे में सोच सके। तलबा की इंटरेक्शन को बढ़ाने के लिए इसको मॉडिफाई किया जा सकता है। नंबर सिक्स, टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी असातिज़ा की पैदावारी सलाहियत में इजाफा और तलबा की आमूज़िश को बढ़ाती है। तदरीस के लिए इस्तेमाल की जाने वाली टेक्नोलॉजी की नई शक्लों में computer, internet, LCD projector, smart boards और समई व बसरी अशिया शामिल हैं। Number seven, web quest. Web quest teacher की बनाई हुई सरगर्मी है जो इंटरनेट को तलबा की रहनुमाई के लिए मुख्तलिफ तदरीसी वेबसाइट्स के लिए इस्तेमाल करते हैं। इन वेबसाइट्स में सिमुलेशंस, ट्यूटोरियल्स और सीखने के दीगर जदीद तरीके शामिल हैं। Number eight, graphic organisers. Graphic organiser असातिज़ा के लिए मुख्तलिफ मौज़ूआत की मरबूतियत को ज़ाहिर करने का एक मुफीद तरीका है, जैसा कि आज के सबक का पिछले सबक के साथ, कहानी के अज्जा के दरमियान और फीडबैक के अमल में रब्त। ग्राफिक ऑर्गेनाइजर तसावीर, इलस्ट्रेशंस और मतनी मवाद की सीरीज हो सकता है। नंबर नाइन, कंसेप्ट अटेनमेंट। तलबा मिसालों और गैर मिसालों के तअय्युन के लिए तनकीदी सोच का इस्तेमाल करते हैं जो ख़ास ग्रुप या कैटेगरी से रब्त बनाते हैं। ज़ख़ीरा अल्फाज को पढ़ाने और नए तसव्वुरात की वजाहत के लिए ये बेहतरीन तरीका है। Number ten, concept mapping. Concept maps graphic representations हैं जो मुख्तलिफ तसव्वुरात के दरमियान ताल्लुक को ज़ाहिर करते हैं। ये दो जहती डिस्प्ले हैं जो मालूमात और नई तफहीम की नुमाइंदगी करते हैं और मुनज़्ज़म रखते हैं। नंबर इलेवन, के डब्ल्यू एल। के डब्ल्यू एल एक ऑर्गेनाइजिंग सिस्टम है जो तलबा के लिए डिजाइन किया गया है, जो उन्हें निसाबी मौज़ूआत का मुताला के, के लिए डायरेक्शन का शऊर देता है। के डब्ल्यू एल चार्ट में तीन हेडिंग्स होते हैं। के फॉर नो, जो तलबा पहले से जानते हैं। W for what they want to know, जो वो जानना चाहते हैं। एंड एल फॉर लर्नड, जो सबक के नतीजे में उन्होंने जाना।
12 क्वेश्चनिंग, ये मालूम करने के लिए कि क्या तालिब इल्म या तालिबा तदरीस को समझते हैं, इसके लिए गैर रस्मी और मुनासिब तरीका यह है कि इससे सवाल करें। सवालात के चार मुख्तलिफ वसी अकसाम इस्तेमाल किए जाते हैं, जिनमें तलबा की मेमोरी टेस्टिंग के लिए रिकॉल क्वेश्चंस होते हैं, ओपन एंडेड में ओपिनियंस को शामिल किया जाता है, प्रोबिंग क्वेश्चन जो किसी तसव्वुर या मालूमात के लिए सोच विचार करती होती है, और गाइडिंग जो जवाब की जानिब रहनुमाई फराहम करते हैं। 13 वेट टाइम। वेट टाइम खामोशी का वो बीच वाला दौरानिया होता है जो टीचर सवाल करता या करती है और पहला स्टूडेंट जवाब देता या देती है। तलबा को सोचने के लिए वक्त न देना इब्तिदाई टीचर्स की सबसे बड़ी गलती है। 14 इंस्ट्रक्शनल रिस्पॉन्सेज। जब कोई टीचर स्टूडेंट को जवाब देता या देती है तो वो सोच पर मबनी जवाब देकर तलबा की लर्निंग को बढ़ा सकते हैं। इंस्ट्रक्शनल रिस्पॉन्सेज की चार अकसाम है। नंबर वन क्लैरिफाइंग, जिसमें तलबा से वजाहत ली जाती है। नंबर टू पैराफ्रेजिंग, जिसमें मुख्तलिफ अल्फाज का इस्तेमाल करके खुलासा बयान किया जाता है। नंबर थ्री नॉन जजमेंटल, जिसमें सोचने को जारी रखा जाता है और तलबा अपने जवाब बनाने की कोशिश करते हैं। एंड नंबर फोर एडवाइजरी, जिसमें तलबा को एडवाइस और डायरेक्शन दी जाती है। फिफ्टीन रिसाइटेशन, ये गुफ्तगू की वो किस्म है जिसमें टीचर सवालात पूछते हैं और तलबा जवाबात देते हैं। टीचर्स जवाबात के मेयार का फैसला करते हैं। रिसाइटेशन के दौरान टीचर्स रिकॉलिंग किस्म के सवालात पूछते हैं, फिर जवाब फिर जवाबात के मेयार को देखते हुए या तो कबूल किए जाते हैं या मजीद वजाहत करने के लिए कहा जाता है। Whole group strategies part one में ये पंद्रह अकसाम की स्ट्रेटजीज हिकमत अमलियों का जिक्र किया गया और यही हिकमत अमलियाँ इस लेसन के पार्ट टू में भी जारी रहेंगे।